समंकाय शिरोग्रिवं धार यन्न चलम स्तिरा संप्रेक्ष नाशिकाग्रम स्वं दिशेच्चावल लोक यनुद। कल थोड़ा कुछ नेटर प्रॉब्लेम होने के कारण रास्ते में था। इस लोक का पुरा अर्था आपको बतानी पाया। भगवान कहते हैं समंकाय शिरोग्रिवं धार यन्न चलम स्तिरा। भगवान ने ध्यान में बैटने की विदी बताईए। साधारन मनुष्यों को ध्यान में कैसे बैटना चाहिए कैसे करना चाहिए। उसका एक विदान परमात्मा ने जब दोनों हाथ ऐसे हम लोग बिठा देते हैं। और गोधी में जब रखते हैं तो कंदे थोड़े उचे हो जाते हैं। और उन्होंने कहा कि उसमें अगर हो सके तो आप वजरासन में बैटते हुए। अब वजरासन किसको लगाना चाहिए। ग्रस्त जीवन के लोगों को मैंने वजरासन की विदी आपको बताई। मुत्र और गुदा के बीच में जो स्थान बना रहता है उसमें यड़ी लगाकर बैटकर आख जो आती है आख अपने आप ही आधी आधी खुली हो जाती है आख है। थोड़ी आख अर्धव इसको अर्धोन मुलन आख का है संस्क्रत में अर्धो मिलन आके का है अर्धोन मिलन मतलब थोड़ी आखे आधे खुल के नासिका का अग्रभाग देखते हुए उस एकाग्र होकर कभी कभी आखे उपर भी चड़ जाती है आखे बंद हो जाती है किसी के आखे यहां आती है किसी के आखे उपर चड़ जाती है और उस चड़ते विए उसमें अपने आपे नेत्र के जितने भी हमारे अपने पल के बंद होकर भार की तरफ नासिका अग्र के उपर एकागर होता है बिटती और फिर देरे दे इसकी द्रश्टी जो है भीतर के और जाने लगती है जो बाईये जगत जैसा ये आख अमारे कर्मेंद्रे जो है आख ना चान जिवहां मल मुत्र इनकी सभीकी दिशा बाईये जगत के और है अंतर जगत में नहीं है कि ध्यान में आखे भी देखते तो भार के देखते कां सुनता है तो भार की सुनता है लेकिन धिरे धिरे आपके अगर नाशिक आके उपर या उपर की तरफ अगर आके चली जाने लगे तो यह स्रिष्ट लक्षम बताए अपने आप उसके लिए प्रयास करने की ज़रूरत न अपने यह पर लग जाती है ऐसी छोने थटि का भाग हं इसको वह जब वह ठोड़ी अपने अपने यूप नीचे उस खड्डे में चले जाये और उसमें जब आपका सीर-चहतिक और अपने अपमि मूर्डने लगता है है और जब कंटनली का उसमें अपने आप फसकर समेट वह समेट जाती है उसको जालंदर बंद कहते हैं अब किस्यों को सरवाइकल पेन जादा हो या बहुत जादा हो तो उसको नहीं करना चाहिए और फिर जब यहां होने लगे तो जो रदय लोग कहा गया है और रदय लोग अपने आपे प्रसन्न और परफलित होता ह कि उसको उड्यान बंद मुद्रा में बैट कर बाईय अंगों पर जब हम लोग प्रभाव डालते हैं उसका अभ्यास करने लगते हैं तो धिरे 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 अपने आपई वह उसमार्या समं काये शिरोग्रिवं धारयन चलंस्तिरा जा समंग्राई आप सम कहा गया सम प्रेक से नाशिका ग्रम या नाशिका का अग्रभाग परमात्माने का दिशस्चाव लोक अयनम अपने आप समाप्त उसके और जाने लगते हैं आधेका स्लोक और भगवान ने ध्यान में बैटने का विदान बताया प्रशांतात्मा विगतर प्रशंतात्मा विगतभीतव क्या का प्रशंत आत्मा भेकत अभीर ब्रह्म चारी व्रतेस्तिता मना संयम में मत्चितो युक्तो आशित मत्परा शेरिण के जब बाहिय जगत का हमारा अभ्यास हो जाए भीतर की तरप हम जब अपने आप जाने लगे मनुरुतिया अपने आप धिरे धिरे आपकी जो कल्पना अंतर मन में चलती है यह इसका संक्यत है कल्पना अपने आप बंद हो जाती है कल्पना को बंद करने का प्रेत्न नहीं करना चाहिए और आपके प्रेतन से आपकी कलपना बंद भी नहीं होती है जब भजन की वो पूरी उस अवस्ता में आप जब चले जाते हों तो आप अपने आपे कलपना तित होती है हमारी प्रवरुत्ती जो है अपने आप शाम्त हो जाती है शेरीड अपने आपे उसमें सहज विराम पाने लगता है शेरीड की अवस्ता लोगों का लगता हो कि आलस है शेरीड की अवस्ता उसमें बनी रहती है और निद्रा कहा चली जाती है निद्रा भी उस वेक्ति की कम होती है और उसमें भगवान ने कहा कि दिवास अपनों योगियों को रात में कुंडलीनी शक्ति सोने नहीं देती है रात में कमशकम हो वेक्ति अगर सादक है तो दो-तिन बज़े तक उसको जगएगा ही हो यह इसका सभाव लोगों का लगता निन नहीं आ रही यह नहीं आ रही अपने आपे उन्होंने भगवान ने कहा मना सहीय में मच्च तो युक तो आशिन मत पड़ा उसमें निद्रा कहा चली जाए अपने कोई पता नहीं ता है मुलबंद लगा कर अब मुलबंद हम लोग गईते कि मुलाधार जो है मुलाधार में गुदाद्वार को उपर के और खेचना साधना के तरीके बता रहा हूं आपको और फिर अपने आपको सम्मेक होकर अपान वायू जब हमारे शेरिड में पीच्छी के तरब आपको पता होगा अपान वायू लेने के तरीके रीड की हड़ी है रीड की हड़ी से वो स्वास लेता है और वो पलटने लगता है पलटना मतलब वुल्टा चलना वो उल्टी चलती है स्वास उपर के और बढ़ने लगता है उसका और उसके उपर अपने आपको दबाव देने की जरूरत नहीं है वो फूलने लगती है और जब कुपित हो जाती अपानवायू तो अपानवायू कुपित होने के बाद अपने आपके उसमें कभी-कभी जैसे आप बादल की आवाज सुनते हो तो बादल की गड़गणानी की आवाज आपके शेरिर में आने लगती है गड़गणाते वहीं नाभी प्रदेश में जो मनिपूर चक्रस्तित है उसमें रह रह कर कभी-कभी दखके लगते हैं आपको जिसी को योगी को पुछो मुझे होत तब तब उसकी अपने आप अपनवायू में हल्चल होने के बाद शेरिल रूपी देह रूपी ग्रहों को अपने आप खोशते हुए चारों तरफ शेरिल में घुमते हुए जितने भी अंदर का पित वात मल जहां हम लोग कहते हैं कि रखत के दोष मज्जा के दोष में आप जिसको नाना प्रकार के अपने आप जितने भी बजच्पन से लेकर अभी तक जो भी आप ने किया, वो सारे के सारे दोषों को अंदर एकठा करके भार फेख देता है और अपान वायू की तरंगे अपने आप इस शेरिड में भागने लगती है घूमने लगती है और घूमते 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 उसके देह में अपने आप तरंगे वह अपने सोरूप में शेरिड में हलका पनाता है ये वायू तत्वक की साधना का एक प्रकार माना है कोटे में प्रविष्ट जितने भी पित जो भी है जो अपान वायू अगर जब आपके शेरिड में प्रविष्ट हो जाए सक्रिय हो जाए जागरत हो जाए तो अपने मेद के परवत मेद मतलब जो मेंदू आता है उस मेद मेद के परवत को अपने आप वह हिला कर उसमें से र जिववा होती है वहां जिववाँ तीकना जब जिववाँ टिकती है तो अंदर शे रस निकलने लगता है उसका बड़ा थेलीय अटाईप आता है उचको भी रस निकालने का थे कई लोग पेन निकाल लगा का निकालते हैं जो् demons निकालते Кई कई लोग तो तालू को काट लेते हैं मैंने कई योगियों को देखा अंदर की जो तालू आती है तालू को काट देते हैं जुआ वहां तक पहुचे साधान उसमें कोई कढ़िनाई नहों तो ऐसे भी करते देवरा बाबा ने अपने वहां तालू को काटा था यह मैंने देखा करना उसके प्रयोग आते हैं जब वायू अपने आप ही तो वायू मारगत की अपने आप नली का खुड़ने लगती है और नली का खुलते समय अवयों में जितना भी ढिलापन अपने आप है वो लक्षन शेरिर में कभी-कभी हो सकता है आलस याता है चिड़चिड़ा पनाता है कभी मन नहीं लगता है कभी-कभी मन अशामत होता है अपने आप है उसमें नव सादकों को इसमें भाईवीत होने की जरूरत नहीं है नए नए लोग जो है कई लोग छोड़ देते लेकिन उसको भैवित होने की जरूरत नहीं है और अपने आप इस शेरिण में सारे के सारे दुर्गुल जो दुख है या शेरिण की जो पीड़ा है और पीड़ा अपने आप समाप्त करते हुए करीब करीब हो सके तो जादा तर देर आप लोग वजरासन में बैठने का प्रेतन करें जितनी भी वजरासन की जितनी भी जागरती आपको जो कुंडलीनी शक्ति कहते हैं ये कुंडलीनी शक्ति हाथी को स्परशकरो तो भी देख सकते लेकिन कुंडलीनी शक्ति बहुत धिमिगत्य से खुलती है मैं सुरता हूँ आपको बता हूँ कोई अगर आपको लालच दे कि मैं एक दिन में दो दिन में तीन दिन में कुंडलीनी शक्ति जागरत कर दूँगा ये सरासर अक्षरत सा सव प्रतिशे जूट बोल रहा है अदमी कोई योगी के सानिद्य में बेटने के बाद अपने आप पर आपका शेरिड भारी होना अपने आप पर उनकी ओरा सामुएक साधना में किसी की हो तो वह अपने अप वह वाईू मंडल में उसको प्रभाव के साथ कुंडलीनी शक्ति खुलती है लेकिन आपको अभ्यास आपक मनिपूर स्वादिष्टान अनहत विशुद्ध आग्या सहस्रदाल उन सभी के अपने पास से अपने आप निकलते हुए जौला की तरह उपर चड़ने लगती है और जौला की तरह जब उपर चड़ते हुए अच्छी तरीके से बंदी वही रहती है और सभी वजरासन के द देहरा जो उस बंदीवी कुंदली जो यह है स्वई हुई है वह अपने आप पर जाब कर आपको बहुत दिनों तो कई लोगों की भूग कम हो जाती है कई लोग का जो पहले दस रोटी खाते थे देखना वह आधी रोटी में ही आ जाते वह थोड़ा सा खा ले तो भी उसका पेट भर जाता है और सभी उसमें ततक्षन उसमें अपान वायू की प्राप्ति होने के बाद आकर सभी अपने वायू के द्वारा उसकी जब मुख उ करता हूं कल अपने उसके उपर चिंतन करेंगे क्या-क्या विदान हो सकता है कैसे कैसे अनुभू होते हैं इस कुंडली नी शक्ति के उपर मैं आपको चिंतन करूंगा क्रिश्न का नहीं आला लाइंडी जै